दोस्तों, आपने ये सब नाम तो सुना होगा, Indiabulls Dhani, Indiabulls Real Estate, Indiabulls Mutual Fund, Indiabulls Housing Finance, जो आज की डेट में काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, जिसको शुरू किया था Sameer Gehlaut ने, जिनका नेटवर्थ आज की डेट पे है 2.3 बिलियन डॉलर्स। यह वीडियो उनके इस इनक्रेडिबल जर्नी के ऊपर बेस्ड है कि कैसे उन्होंने Indiabulls को सफलता की इस ऊंचाई तक पहुंचाया और कैसे वो एक सेल्फ मेड billionaire बने, यंगेस्ट सेल्फ मेड billionaire तब की टाइम पे फोर्ब्स के हिसाब से। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि सक्सेस के पीछे लक्ष्मी मित्तल का एक बड़ा रोल है और इस कंपनी का टोटल एसेट वैल्यू है 75,000 से लेके 90,000 करोड़ के बीच में पूरे Indiabulls ग्रुप का। Sameer Gehlaut आज की डेट पे इंडिया के टॉप 100 रिच लिस्ट में आते हैं। इनके पास टोटल 8 कंपनी है, Indiabulls housing finance, real estate ventures, LED store, pharmaceuticals, mutual fund and consumer finance limited. ये सब कंपनी Indiabulls के अंदर आते हैं। तो चलो जानते हैं कि कैसे उन्होंने इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया अपने दम पे। Sameer Gehlaut का जन्म 1974 में हरियाणा के रोहतक सिटी में हुआ था। आईआईटी दिल्ली से मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बैचलर डिग्री हासिल करने के बाद उन्होंने एक American oil service company Halliburton में जॉब ले लिया 1995 के बाद। फिर वो वापस आ गए, इंडिया में वापस आ गए 2 साल बाद। उन्होंने अपने फैमिली बिजनेस को ज्वाइन कर लिया। उनके पिता बलवंत सिंह गहलोत एक पावरफुल माइनिंग बिजनेसमैन थे तब के टाइम पे, पर भाग्य ने उनके लिए कुछ और ही सोच के रखा था। 1999 में उनके सामने एक अच्छा अपॉर्चुनिटी सामने आया, ऑर्बिटेक प्राइवेट लिमिटेड, एक non operational Delhi based security company जिनके पास मेंबरशिप था नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का, जो सेल पे चल रहा था फ्रैक्शन ऑफ रुपीस में, यानी 1 करोड़ रुपीस का आसपास। फिर क्या हुआ, उन्होंने ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं किया। समीर ने और राजीव रतन जो उनके दोस्त थे, उन्होंने मिलकर वो कंपनी खरीद लिया इस आस में कि हम आगे जाके इस कंपनी को एक ब्रोकरेज सर्विस में बदल देंगे। फिर क्या हुआ, उन्होंने एक स्मॉल ऑफिस ले लिया हौज खास बस टर्मिनल के पास दिल्ली में। उनके पास 2 कंप्यूटर्स था और छत जो था उस ऑफिस का वो टीन का था। फिर कुछ महीने बीत गए, उनका काम थोड़ा आगे बढ़ा। उन्होंने और एक दोस्त को अपने साथ शामिल कर लिया, सौरभ मित्तल। फिर उस साल के एंड तक उन्होंने एक अच्छा खासा ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म एस्टैब्लिश कर दिया, जो इंडिया का फर्स्ट इंटरनेट ब्रोकरेज सर्विस था, जो काफी अच्छा था तब के टाइम पे। फिर जनवरी 2000 में Indiabulls financial service officially launched हो गया। फिर फाउंडर्स को लगा कि उन्हें फंड्स चाहिए अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए, और उसी टाइम पे लक्ष्मी मित्तल का एंट्री हुआ। वो फाउंडर्स एग्रेसिवली फंड्स ढूंढने निकल पड़े। उन्होंने एक Mumbai based investment bank Avendus advisor को हायर किया इन्वेस्टर ढूंढने के लिए, फंड्स कलेक्ट करने के लिए। एवेंडस के को फाउंडर गौरव दीपक ने ऋषि खोसला को अप्रोच किया, जो फंड मैनेजर थे लक्ष्मी मित्तल का। बातचीत में पता चला कि मिस्टर लक्ष्मी मित्तल भी एक कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। फिर क्या, नेगोशिएशन शुरू हो गया आदित्य मित्तल एंड Sameer Gehlaut के बीच में फोन पे। फिर वो डिस्कशन हुआ, मीटिंग्स हुआ एंड then दोनों पार्टी ने एग्री किया और वो डील क्रैक्ड हो गया और Indiabulls को अपना फर्स्ट एंजल इन्वेस्टमेंट मिला वन मिलियन डॉलर का, फाइव रुपीज पर शेयर तब के टाइम पे, जो डील लंदन में साइन हुआ था। मिस्टर लक्ष्मी मित्तल कहते थे कि हमने इसलिए एग्री किया क्योंकि उनका स्टार्टअप बहुत यूनिक था और उनका बिजनेस प्लान भी बहुत अच्छा था और वो लोग कॉन्फिडेंट थे, पोटेंशियल था उनमें कि वो इस बिजनेस को राइट डायरेक्शन में मूव कर पाए, इसलिए हमने इन्वेस्ट किया। फिर क्या, लक्ष्मी मित्तल को उस इन्वेस्टमेंट से बहुत सारा फायदा हुआ। ये इन्वेस्टमेंट मिस्टर मित्तल का फर्स्ट इन्वेस्टमेंट था इंडिया में, जिस इन्वेस्टमेंट ने उन्हें सौ गुना से भी ज्यादा रिटर्न कमा के दिया। कमाल का इन्वेस्टमेंट था उस टाइम पे उनके लिए। फिर 2000 साल के एंड तक इंडियाबुल्स ने इंडियाबुल्स सिक्योरिटी लॉन्च किया, जो एक सब्सिडी था इंडियाबुल्स फाइनेंशियल सर्विस का, जिसका प्लान था कि ऑफलाइन बिजनेस को भी एक्सपेंड किया जाए। उन्होंने एक साल के अंदर अबाउट 75 ब्रांचेस स्टैब्लिश कर दिया पूरे इंडिया भर में, जो काफी कमाल का ग्रोथ था। फिर 2004 में उन्होंने अपना आईपीओ लाया और उसी साल उन्होंने लोन ऑफरिंग भी शुरू कर दिया। फाइनेंशियल सर्विस के साथ साथ कंज्यूमर लोन्स भी स्टार्ट कर दिया, जिसके बाद एक एक करके उन्होंने और भी कंपनी शुरू किया, जो हम आगे जानेंगे। आईपीओ के बाद से indiabulls regularly funds raise कर रहा था और उनका बिजनेस बहुत स्पीड से ग्रो कर रहा था। फिर उन्होंने एक ऐसा स्ट्रेटजी अपनाया जो बहुत कंफ्यूजिंग था, इन्वेस्टर्स को समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या करने जा रहे हैं, क्योंकि इंडियाबुल्स ने अपने ब्रांचेस को इतने आसपास एस्टैब्लिश किया था कि लग रहा था कि वो ब्रांचेस एक ही कस्टमर को टारगेट कर रहे हैं, जिससे इन्वेस्टर्स कंफ्यूज हो गए थे कि क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है। पर प्लान कुछ और ही था। 2004 में इंडियाबुल्स ने अनाउंस किया कि वो लोन मार्केट में एंटर कर रहा है। Home loan, loan against securities, business loan, commercial loan, vehicles loan, mortgage loan, हर तरह का लोन इंडियाबुल्स प्रोवाइड करेगा, जिससे इन्वेस्टर्स बहुत खुश हुए, वो उछल पड़े, वाह भाई वाह क्या हुआ, और शेयर प्राइस थोड़ा ऊपर आने लगा। फिर 2005 में इंडियाबुल्स ने रियल एस्टेट बिजनेस को एस्टैब्लिश किया, एक ऑक्शन को जीत के, गवर्नमेंट ऑक्शन को जीत के। फिर आगे जाके 2007 में इंडियाबुल्स ने इंडियाबुल्स पावर एस्टैब्लिश किया। फिर 2010 में इंडियाबुल्स ने इंडियाबुल्स फाउंडेशन एस्टैब्लिश किया फिलेंथ्रोपी पर्पस के लिए, health, education, sanitization, nutrition, disaster relief, इन सब में वो डोनेट करने लगे, जो अच्छा ही चल रहा है। फिर धीरे धीरे ऐसा करते करते वो और भी बिजनेस शुरू करने लगे, जैसे Indiabulls Ventures, Indiabulls LED, Indiabulls Store, pharmaceutical, mutual fund, consumer finance, ये सब बिजनेस वो धीरे धीरे शुरू करने लगे और उनका बिजनेस भी अच्छा परफॉर्म करने लगा। फिर 2014 के एंड में उनके को फाउंडर्स सेपरेट हो गए। समीर ने एक दो कंपनी से रिजाइन कर दिया, इंडियाबुल्स पावर और इंडियाबुल्स इंफ्रास्ट्रक्चर से उन्होंने रिजाइन कर दिया। फिर समीर ने 538 करोड़ इन्वेस्ट किया indiabulls real estate में अपने परसेंटेज को बढ़ाने के लिए 27% से 37% तक। फिर 2018 के बाद से उनका कंपनी थोड़ा डाउन परफॉर्म करने लगा, उनके पास कैश नहीं था लोन को चुकाने के लिए और सेल भी बहुत डाउन हो गया था, इसलिए स्टॉक प्राइस भी डाउन हो गया था। आज भी बहुत डाउन हो गया है। आज प्राइस है अबाउट 270 से लेकर 275 के बीच में, जो एक टाइम पे 1500 तक भी पहुंच गया था। पर आगे क्या होगा वो तो वक्त ही बताएगा, देखते हैं क्या होता है।
एक बार सेबी ने indiabulls के स्टॉक्स को 24 आवर्स के लिए बैन कर दिया था कुछ मैलवेयर प्रैक्टिस के लिए, पर 24 आवर्स बाद फिर से वो लिस्टेड हो गया था। indiabulls को बहुत बहुत सारे अवार्ड्स मिले, जैसे the fastest growing company, the best employer brand, best HFC of the year and business super brand by brand council 2008 में। और भी बहुत सारे अवार्ड्स इनको मिले, पूरे ग्रुप को मिले, जो काफी अच्छा है। indiabulls आज की डेट में काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उनका स्टॉक काफी ऊपर आ रहा है, गेन बहुत अच्छा दिख रहा है। देखते हैं आगे जाके क्या होता है। Sameer Gehlaut जो फाउंडर है indiabulls का, उनका नेटवर्थ आज के डेट में है 2.3 बिलियन डॉलर्स। वो एक सेल्फ मेड billionaire है। तो स्टोरी से हमें सीख मिला कि अपॉर्चुनिटी जब सामने आए तो हमें उसे पकड़ लेना चाहिए। क्या होगा, क्या होने वाला है वो सब बाद में देखा जाएगा, पहले अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लो, फिर देखते हैं क्या होता है। रिस्क तो होगा ही, बिजनेस में रिस्क होता है। समीर ने ऐसा ही सोचा था, रिस्क तो होगा ही, पर हमें उस रिस्क को पार करके सक्सेस हासिल करना है। रियल एस्टेट में बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है जो समीर ने देखा था, इसलिए उन्होंने अपने स्टेक को 27% से 37% तक पहुंचा दिया 538 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करके, जो काफी अच्छा साबित हो रहा है आज की डेट में। तो ये था पूरा स्टोरी indiabulls ग्रुप का, Sameer Gehlaut के indiabulls ग्रुप का। आई होप आपका अंदाजा मिल गया होगा कि कैसे अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना है, कैसे बिजनेस शुरू करना है, कैसे अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करना है एंड then जाके कैसे उसे पब्लिक करना है, stock market में लिस्टेड करना है, कैसे billionaire बनना है। होप ये वीडियो को बहुत काम आएगा। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक अच्छे यूनिक टॉपिक के साथ। Thank you, take care and be safe दोस्तों, बी सेफ।